जैन चित्रकला, भारतीय लघु कला परंपरा से आइए आज हम लोग सीखते हैं मित्रों जैन चित्रकला। नमस्कार मित्रों, मैं हूं चंद्रपाल राजभर। तो समय न गंवाते हुए आइए प्रश्नों की तरफ आगे बढ़ते हैं। ये प्रश्न देखिए आपके स्क्रीन पर है कि गीत गोविंद और कल्पसूत्र किस धर्म की चित्रित रचना थी? हाँ, गीत गोविंद और कल्प सूत्र किस धर्म की सचित्र रचना थी? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, हिंदू धर्म, वैष्णव धर्म। तो मित्रों ये थी जो है आपकी जैन धर्म। किससे? जैन धर्म। ऑप्शन नंबर बी सही है। कौन सा? ऑप्शन नंबर बी सही है। कैसे सही है इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा विश्लेषण कर लेते हैं। मित्रों जैसा कि आप जानते हैं कि गीत गोविंद जयदेव की काव्य रचना है। यह वैष्णव धर्म से संबंधित है। इसमें श्री कृष्ण की गोपिकाओं के साथ रासलीला, राधा विषाद वर्णन, कृष्ण के लिए व्याकुलता, उपालंब वचन, कृष्ण की राधा के लिए उत्कंठा आदि का वर्णन है। कल्पसूत्र जैन धर्म से संबंधित ग्रंथ है। गीत गोविंद तथा कल्पसूत्र में पाई गई सचित्र रचनाएं जैन शैली अथवा अपभ्रंश शैली का विशिष्ट उदाहरण है। मित्रों इसमें कुछ अगर हम लोग विशेष जानने की कोशिश करें तो डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने वर्ष 1942 में कल्पसूत्र की एक प्रति बर्लिन म्यूजियम से प्राप्त की, जिसमें जैन शैली अथवा अपभ्रंश शैली का चित्रण रचना है। बाद में इस शैली के चित्रों को उन्होंने गीत गोविंद, रति रहस्य तथा दुर्गा सप्तशती से प्राप्त किया। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्नों की तरफ। जैन चित्रकला के प्रसिद्ध स्रोत बताएं। हाँ, जैन चित्रकला के प्रसिद्ध स्रोत बताएं। पंचदशी, धम्मपद, कामसूत्र, कल्पसूत्र। मित्रों तो ये माना जाता है जो है आपका कल्प सूत्र। कौन सा? कल्प सूत्र। Option number D. Option number D कैसे माना जाता है मित्रों? जैसा कि जानते हैं कि कल्पसूत्र जैन धर्म से संबंधित ग्रंथ है। गीत गोविंद तथा कल्पसूत्र में पाई गई सचित्र रचनाएं जैन शैली अथवा अपभ्रंश शैली का उदाहरण है। डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने वर्ष 1942 में कल्पसूत्र की एक प्रति बर्लिन म्यूजियम से प्राप्त की, जिसमें जैन शैली अथवा अपभ्रंश शैली की सचित्र रचना थी। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने इस उत्तर प्रश्न का प्रारंभिक उत्तर कुंजी में ऑप्शन नंबर बी माना था, किंतु अंतिम उत्तर कुंजी में इसका विकल्प जो है डी माना। तो ये जो है ऑप्शन नंबर डी सही। कौन सा? Option number D. चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ।
कल्पसूत्र ग्रंथों के चित्रण किस शैली में हुए? हाँ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कल्पसूत्र ग्रंथों के चित्रण किस शैली में हुए? पाल शैली, राजस्थानी शैली, जैन शैली, पहाड़ी शैली। तो मित्रों जो हुआ था ये हुआ था जैन शैली में। किस शैली में? जैन शैली में। चलिए इस पे हम लोग थोड़ा सा विश्लेषण कर लेते हैं, जान लेते हैं कैसे हुआ था। मित्रों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कल्पसूत्र नामक जैन ग्रंथ के तीर्थकारों पार्श्वनाथ, महावीर स्वामी आदि के जीवन का चरित्र वर्णन है। भद्रबाहु इसके रचना माने माने जाते हैं। कल्पसूत्र ग्रंथों के चित्रण जैन शैली में पाए हुए इस ग्रंथ की रचना महावीर स्वामी के निर्माण के 150 वर्ष बाद हुई मानी जाती है। मित्रों इसमें अगर हम लोग थोड़ा सा जो है विशेष नोट जानने की कोशिश करें तो सर्वप्रथम अहमदाबाद के श्री सारा भाई मणिकलाल ने चित्रकल्प द्रुम, जिसे कल्पसूत्र नामक ग्रंथ प्रकाशित किया, जिसमें अपभ्रंश शैली के सादे व रंगीन सैकड़ों चित्र हैं। इस ग्रंथ में उन्होंने जैन जौनपुर से उपलब्ध ये ग्रंथ जो है उनको जौनपुर से उपलब्ध हुआ था, जिसका लिपिकाल चौदह सौ पैंसठ ईस्वी माना जाता है। कल्पसूत्र की दूसरी प्रति रॉयल एशियाटिक सोसाइटी मुंबई तथा तीसरी प्रति लीमड़ी के सेठ आनंद जी कल्याण जी के पास है, जिसका लिपिकाल 1415 ईस्वी माना जाता है। कल्पसूत्र की चौथी प्रति जौनपुर की है, जो स्वर्ण अक्षरों में लिखी गई है तथा बड़ौदा नरसिंह जी को पोल के ज्ञान मंदिर में सुरक्षित है। कल्पसूत्र की यह प्रति सबसे उत्तम प्रति मानी जाती है। इसकी चौथी प्रति अहमदाबाद निवासी मुनि दया विजय दया विजय जी के संग्रह में संरक्षित है। यह पंद्रहवीं शताब्दी में स्वर्ण अक्षरों में लिखी गई है। कल्पसूत्र की तीसरी प्रति उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में जौनपुर के बादशाह हुसैन शाह सरकी के शासनकाल में चित्रित की गई थी। वेस्टर्न संग्रहालय में कागज़ पर लिखी हुई तथा गुजरात के श्री भोगालाल जी के संग्रह में संरक्षित बाल गोपाल स्तुति और बड़ौदा के प्रोफेसर मंजूलाल मजूमदार के निजी पुस्तकालय से प्राप्त दुर्गा सप्तशती की जो है पोथियाँ हैं, ये मानी जाती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ।
कल्पसूत्र की सबसे उत्तम प्रति कहाँ की है? हाँ, कल्पसूत्र की सबसे उत्तम प्रति कहाँ की है? तो मित्रों ये कल्पसूत्र की सबसे उत्तम प्रति जो है ये है जौनपुर की। कहाँ की? जौनपुर की, जैसे अभी हम लोगों ने विश्लेषण में सुना। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। किस भारतीय चित्र शैली में मनुष्य के चेहरे का तीन चौथाई भाग चित्रित किया गया? हाँ, ये चित्रित गया किया गया मित्रों जो है ये जैन शैली में। किस शैली में? जैन शैली में। तो जैन शैली में चित्रित किया गया। मित्रों जैसा कि आप जानते हैं कि भारतीय जैन शैली का नमूना जैन ग्रंथों के ऊपर लगी दंपतियों या लकड़ी की पटरियों पर भी मिलता है, जिसमें सीमित रेखाओं के माध्यम से तीव्र भावाभिव्यक्ति तथा आँखों के बड़े सुंदर चित्र बनाए गए हैं। जैन चित्र शैली में मनुष्य के चेहरे के तीन चौथाई भाग का चित्रण किया गया है। तो ये हो गया आपका ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। जैन चित्र कागज पर कब बने? जैन चित्र कागज पर कब बने? तो मित्रों ये जैन चित्र कागज में बने थे तेरहवीं शताब्दी में। Option number A, option number A, option number A. मतलब मित्रों जैसे कि आप जानते हैं कि जैन चित्र कागज पर तेरहवीं शताब्दी में बने। सातवीं से बारहवीं शताब्दी तक संपूर्ण भारत में जैन शैली का विशेष प्रभाव रहा। प्रारंभ में ग्रंथों तथा चित्रों के निर्माण में तालपत्रों तथा बाद में कागज पर इसका प्रयोग हुआ। जैसा कि मित्रों हम लोग थोड़ा सा विशेष इसमें जानने की भी अगर कोशिश करें तो जैसलमेर में जैन धर्म से संबंधित सात ज्ञान भंडार है। इनमें जिन भद्रसूरी ज्ञान भंडार का बड़ा है, इसे बड़ा भंडार के नाम से पुकारते हैं। इस भंडार में लगभग 400 से अधिक तालकीय ग्रंथ, लगभग तेईस लगभग तेईस सौ हस्तलिखित कागज के ग्रंथ तथा अनेक चित्र पट्टिकाएँ उपलब्ध हैं। जैन चित्रकला शैली में जैन तीर्थकारों पार्श्वनाथ, नेमिनाथ, ऋषभनाथ, महावीर स्वामी आदि के चित्र सर्वाधिक प्राचीन हैं। तो ये ऑप्शन नंबर आपका जो है तेरहवीं शताब्दी ये सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। वर्ष 1630 में चित्रित रसिक प्रिया के चितेरे थे साहबदीन, मनोहर, जगन्नाथ, श्रीधर। कौन थे? तो मित्रों ये थे जो है ये ये थे जो है साहब दीन। कौन थे? Sahab Din. Option number A, option number A. मित्रों जैसा कि आप जानते हैं कि गीत गोविंद सोलह सौ उनतीस में सूरदास, सूरसागर आदि इत्यादि से संबंधित ग्रंथ कथानकों के चित्र, रसिक प्रिया, बिहारी सतसई से संबंधित चित्र, नायक नायिका भेद, उदयपुर महाराजाओं के व्यक्ति चित्र, भागवत पुराण सोलह सौ अड़तालीस ईस्वी में साहबदीन द्वारा चित्रित किया गया था। मित्रों, जैसा कि रामायण में की जो सचित्र प्रतियां मनोहर कलाकार द्वारा चित्रित की गई थी, मेवाड़ शैली में चित्रित रागमाला सोलह सौ अट्ठाईस ईस्वी में राष्ट्रीय संग्रहालय में नई दिल्ली में है। रसिक प्रिया के 21 पृष्ठ महाराजा बीकानेर के संग्रहालय में संरक्षित है। तो इसमें कौन सा जो है ऑप्शन सही है? Option number A, option number A Sahab Din. चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। जैन चित्रकला कहलाती है भित्ति चित्र, पोथी चित्र, लघु चित्र, पटचित्र। तो मित्रों ये कहलाती है जो है पोथी चित्र। क्या कहलाती है? पोथी चित्र। Option number B, option number B. मित्रों जैसा कि आप जानते हैं कि जैन चित्रकला पोथी चित्रकला कहलाती है। इसका विकास 1100 ईस्वी से 1500 ईस्वी के मध्य गुजरात, अहमदाबाद तथा मारवाड़ के आसपास में हुआ। जैन चित्रकला शैली को विवादित रूप में गुजरात शैली, सॉरी विकसित रूप में गुजरात शैली, पश्चिमी भारतीय शैली तथा अपभ्रंश शैली के नामों से भी जाना जाता है। डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने इस शैली का नाम लामा तारानाथ के द्वारा दिए गए नाम पश्चिमी भारत शैली का समर्थन करते हुए इस शैली का नाम नवीन नाम पश्चिमी भारतीय शैली माना है। जैसे इसमें मित्रों हम लोग कुछ अगर जो है विशेष जानने की कोशिश करें तो कालांतर में इस शैली के अनेक सचित्र ग्रंथ अहमदाबाद तथा गुजरात के बाहर मारवाड़, मालवा, पंजाब, पूर्वी भारत में जौनपुर, अवध, उड़ीसा, बंगाल, नेपाल के अतिरिक्त बर्मा, म्यांमार जिसे म्यांमार भी कहते हैं, श्याम श्याम जिसे थाईलैंड में से प्राप्त हुई है। मित्रों इस काल को साहित्य में वीरगाथा काल, चरण काल के नाम से भी पुकारा गया है, क्योंकि इस काल में मूल संस्कृति भाषा में रचनाएं नहीं की गई हैं। तो ये मित्रों आपका कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। जैन शैली को पश्चिमी भारतीय शैली किस विद्वान ने कहा? हाँ, जैन शैली को पश्चिम भारतीय शैली किस विद्वान ने कहा? राय कृष्णदास, ई बी हैवेल, आनंद कुमार स्वामी, रविंद्रनाथ टैगोर। तो मित्रों ये जो कहा कहे थे, ये कहे थे जो है आनंद कुमार स्वामी। किसने कहा था? आनंद कुमार स्वामी। अभी हम लोग ऊपर जो है विश्लेषण में पढ़े। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। जैन चित्रकला भारत के किस क्षेत्र की है? हाँ, जैन चित्रकला भारत के किस क्षेत्र की है? उत्तर, पूर्वी, पश्चिम, मध्य। तो मित्रों ये है, ये है जो है आपकी पश्चिमी। कहाँ की है? पश्चिमी। कहाँ की है? पश्चिमी। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ।
खिलौने की सत खिलौने की तरह पशु पक्षियों का अलंकरण किस शैली में हुआ? पहाड़ी शैली, बाघ शैली, अपभ्रंश शैली, मुगल शैली। तो मित्रों ये जो हुआ है अपभ्रंश शैली में। किस शैली में? अपभ्रंश शैली में। ऑप्शन नंबर सी। कौन सा? Option number C. मित्रों जैसा कि जानते हैं खिलौने की तरह पशु पक्षियों का अलंकरण जो है भारतीय लघु शैली, भारतीय अपभ्रंश शैली में हुआ है। इस शैली इस शैली में पशु पक्षियों का चित्रण ऐसे किया गया जैसे पशु पक्षी कपड़े के बने खिलौने हों। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। लघु जैन लघु लघु जैन चित्रों की विशेषता है प्रतिकृति चित्रण, बौनी आकृति, पशु पक्षी चित्रण, परली आंख का दिखना। तो मित्रों ये है जो है परली आंख का दिखना। मित्रों जैसा कि आप जानते हैं कि जैन लघु चित्रों में मानवाकृति सवा चश्मे के हैं और एक ही ढंग में बनी हुई हैं। इनकी नाक अनुपात से अधिक लंबी, नुकीली और परले गाल की सीमा रेखा से आगे निकली निकाली गई हैं। आंखें पास-पास और बड़ी बनाई गई हैं। इनके मतलब इनकी जो रचना दो वक्रों के द्वारा बनाई गई है। तो मित्रों इसमें ऑप्शन नंबर आपका सही होगा, ऑप्शन नंबर आपका सही होगा डी। कौन सा? डी। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। सवा चश्म चेहरे, चेहरे के बाहर निकली हुई बड़ी आंखें इत्यादि किस कला शैली में निर्मित की गई? तो मित्रों ये की गई हैं जो है पाल सॉरी जैन शैली में। किस शैली में? जैन शैली में। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। परली आंख किस शैली के चित्रों की विशेषता है? तो मित्रों ये जानते हैं आप जो है ये अपभ्रंश शैली की विशेषता है। ऑप्शन नंबर सी सही है। ये मुगल की नहीं है, पहाड़ी की नहीं, राजस्थानी की नहीं, ये अपभ्रंश शैली की विशेषता है। तो चलिए इस पे हम लोग थोड़ा सा विश्लेषण कर लेते हैं। मित्रों जैसा कि आप जानते हैं कि परली आँख अपभ्रंश शैली या जैन शैली की मुख्य विशेषता रही है। इसमें से इस चित्र में चेहरे का पूरा हिस्सा न होने के बावजूद भी दूसरी आँखों को पूरा चित्रित किया गया है। मित्रों जैसा कि आप जानते हैं कि अपभ्रंश शैली में रेखाएं कोणात्मक प्रभाव उत्पन्न करती हैं। इस शैली में प्राचीनतम चित्र श्वेतांबर जैन संप्रदाय की निसत चूर्णी पुस्तक जिसकी रचना ग्यारह सौ ईस्वी में की, में की गई है। तो मित्रों इसमें ऑप्शन नंबर सी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। सर्वप्रथम स्थिर चित्रण मिलता है राजस्थानी चित्रों में, मुगल चित्र में, जैन चित्र में, कांगड़ा चित्र में। तो मिलते मित्रों ये जो मिलता है ये मिलता है जैन चित्र में। कहाँ मिलता है? जैन चित्र में। जैसा कि आप जानते हैं मित्रों, ये सर्वप्रथम स्थित चित्र जैन चित्र में मिलता है। भारत में कागज पर चित्रण सर्वप्रथम इसी शैली में हुआ था। चलिए आगे बढ़ते दूसरे प्रश्न की तरफ। अपभ्रंश शैली में अंग प्रत्यंग बने हैं कोमल, स्थिर स्थिर और जकड़े, गीतमय, इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों ये जो है ये ये है आप आपका जो है ये बी नंबर, कौन सा आपका बी नंबर, स्थित और जकड़े, स्थित और जकड़े हुए। मित्रों जैसा कि आप जानते हैं कि अपभ्रंश शैली को गुजरात शैली, जैन शैली, पुस्तक शैली, पश्चिमी भारतीय शैली व प्राकृत शैली भी कहा जाता है। इस शैली में सीमाएं, रेखाएं काली स्याही से बनाई गई हैं। प्रत्येक स्थान पर रे रेखाएं एक ही मोटाई के लिए लिए हुए हैं, जिसमें लोच का अभाव है। मुद्राओं में जकड़न होते हुए भी गति परिलक्षित होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। इसमें से कौन असंबद्ध है, इसमें से कौन संबद्ध नहीं है? तो चलिए, सुर सुंदरी कहा, त्रिषष्ठी साल का पुरुष चरित कथा, सरित सागर, चौर पंच का, कौन सा? मित्रों इसमें जो है चौर पंचाशिका, चौर पंचाशिका ये जो है, ये जो है असंबद्ध है। कैसे मित्रों? जैसे जैसे हम जानने की कोशिश करें अगर, तो सुर सुंदरी कहा, त्रिषष्ठी साल का और पुरुष चरित व कथा सरित सागर उत्तर मध्यकालीन साहित्य के चित्रकला संबंधित ग्रंथ हैं, जबकि चौर पंचाशिका जैनेतर शैली से पवित्र ग्रंथ हैं। चलिए मित्रों आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। उदयगिरी और खंडगिरी की गुफा किस काल की है? गुप्त काल की, मौर्य काल की, शुंग काल की, कुषाण काल की। तो मित्रों जो उदयगिरी की ये खंडगिरी की गुफाएं हैं, ये हैं आपकी जो है शुंग काल की। किस काल की? शुंग काल की। Option number C, option number C. मित्रों जैसा कि आप जानते हैं कि शुंग काल के समकालीन खारवेल शासक ने उदयगिरी तथा खंडगिरी की पहाड़ियों को कटवाकर जैन भिक्षुओं के आवास के लिए विहार बनवाए थे। ये गुफाएं भुवनेश्वर उड़ीसा के पास में हैं। मित्रों उदयगिरी और खंडगिरी की गुफाओं के पास ही हाथी गुम्फा अभिलेख तथा रानी गुम्फा अभिलेख भी है। रानी गुम्फा अभिलेख दो तल पर बना हुआ है। उदयगिरी की गुफाएँ जैन धर्म से संबंधित हैं। तो इसमें कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर सी। कौन सा? Option number C. चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। ये देखिए, उदय की, उदयगिरी की गुफाएँ किस धर्म से संबंधित कला को दर्शाती हैं? बौद्ध धर्म, जैन धर्म। तो मित्रों ये दर्शाती हैं जो है आपकी, ये दर्शाती हैं आपकी जैन धर्म। कौन सी? जैन धर्म, जैन धर्म, ये ऑप्शन नंबर बी। मित्रों जैसा कि आप जानते हैं, अगर नहीं जानते हैं तो जान लीजिए, उदयगिरी की गुफाएँ मध्य प्रदेश के विदिशा नामक स्थान से चौ-, चार किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। उदयगिरी नामक पहाड़ियों को काटकर गुफा के मन, अ, गुफा के अंदर मूर्तियों को बनाया गया है। ये गुफाएँ हिंदू तथा जैन धर्म से, धर्म दोनों से संबंधित हैं, किंतु जैन धर्म से विशेष रूप से संबंधित मानी जाती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। जैन धर्म के अनेक तीर्थंकर किस सचित्र पोथी में चित्रित हैं? वसंत विलास, चित्रकल्पद्रुम, कालकाचार्य कथा, उपयुक्त में से कोई नहीं। मित्रों ये जो है आपका, ये चित्रित हैं मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से क्या ये चित्रित हैं? ऑप्शन नंबर बी, चित्रकल्प द्रुम में। किसमें? चित्रकल्प द्रुम में। मित्रों कैसे, जैसे कि जानते हैं आप, अगर नहीं जानते हो तो आप जान लीजिए, जैसे ताल, अ, पत्र पर अंकित काल कल्प सूत्र नामक, अ, कलाकाचार्य कथा के आधार पर निर्मित पार्श्वनाथ, नेमिनाथ और ऋषभनाथ तथा अन्य बीस तीर्थ, तीर्थंकर महात्माओं के दृष्टांत चित्र जैन कला के सर्वाधिक प्राचीन हैं। मित्रों जैसा कि आप जानते हैं कि जैन धर्म से संबंधित अन्य पुस्तकें नेमिनाथ चरित्र, अंगसूत्र, त्रिष्टिका सालका, पुरुषचरित, उत्तराध्ययन आदि अन्य विषयों से संबंधित पुस्तकें, बाल गोपाल स्तुति, दुर्गा सप्तशती, रति रहस्य, मार्कंडेय पुरुष पुराण, चौर पंचाशिका आदि। तो मित्रों ये जो है कहाँ से संबंधित है? ये है संबंधित है चित्रकल्प द्रुम से। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। प्राचीन बौद्ध कला पर प्रकाश डालने वाले इतिहासकार तारानाथ थे। चीनी, तिब्बती, कश्मीरी, पाकिस्तानी। तो मित्रों ये थे जो है आपके तिब्बती। कहाँ के थे? तिब्बती। ये थे तिब्बती। मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं, अगर नहीं जानते हो तो जान लीजिए, सोलहवीं शताब्दी में तिब्बती इतिहासकार लामा तारानाथ ने बौद्धकालीन शैलियों पर प्रकाश डाला। तारानाथ ने आरंभिक बौद्ध काल की तीन शैलियाँ मानी, जैसे देव, यक्ष, नाग, ये तीन शैलियाँ मानी। मित्रों, इसमें जैसे हम लोग महत्वपूर्ण तथ्य भी जानने की कोशिश करें तो देव शैली मगध राज्य आधुनिक बिहार प्रांत से प्रचलित थी। यक्ष शैली लगभग अशोक के शासनकाल के समय में प्रचलित थी। नाग शैली कला का प्रचलन नागार्जुन नामक दार्शनिक के समय में हुआ था। तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर बी। मित्रों, इस तरह से आपके प्रश्न श्रृंखला समाप्त होते हैं। यह बहुत ही महत्वपूर्ण विशेष प्रश्न है, भारतीय कला परंपरा जैन जैन शैली से संबंधित है। तो मित्रों, इसका अध्ययन कीजिए, यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये आपके TGT, PGT, LT, KVS, NVS, DSSSB और UGC-NET, JRF में भी पूछे जाएंगे। तो इन विशेष प्रश्नों को कोशिश कीजिए कि ज़्यादातर आप सुनने की कोशिश कीजिए, जितना सुनेंगे उतना ही यह प्रश्न प्रभावी रूप से आपका तैयार होगा। आप सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।